राश्टकृत उद्योग के खिलाप जो एक बननावी हो रही है हम लोग चाह रहे हैं कि इस अंबिलन के माध्यम से देश की जनता को ये बताएंगे राश्टकृत उद्योग देश की विकास के लिए समरपित है और राश्ट्रकृत उद्योग घाटे पे नहीं जा रहा है भारत में 205 पॉब्लिक सेक्टर कंपेनी एक साल के अंदर 74,000 करोड का मुनाफा दिया है LIC जो कि लोगों की संस्थान है और एक सार्वजनिक उद्योग है वो हर साल 3,500,000 करोड से 4,500,000 करोड का सरप्लस भारत सरकार को दे रही है एक साल के अंदर लगभग 3,000 करोड का डिविजेंट दे रही है LIC और आज LIC के पास जो परिसंपत्ती है उस परिसंपत्ती का परिवान है लगभग 43,000,000 करोड को दिया तो ये LIC भारत सरकार की है, लोगों की है और लोगों को पल्यान के लिए समर्फित है तो हम जन्ता से ये कहना चाहिए कि आप आईए इस LIC को और भी ससक्त बनाए ताकि देश की विटास और जन्ता के विटास के लिए LIC काम कर सेके आज हम लोग देख रहे हैं कि LIC का सांधार प्रगती हो रहा है लेकिन पॉब्लिक सेक्टर, LIC जैसा पॉब्लिक सेक्टर इसका ग्रोध या अभिवृद्धी इसका कोई माने नहीं रहता है जब इसका फाइदा हमारे वेरोजगार नोजवारों को नहीं पहुँच पाएगा आज देश में वेरोजगारी की जो आलम है पिछले 45 सालों में वेरोजगारी इतना भंकर रूप धारण नहीं किया था जितना आज किया है तो हमारी संगठन ये डिमांड कर रहा है हमारे वीमा धारकों को बहतर सेवा देने के लिए LIC का सार्विसिंग में और भी बहतरी लाने के लिए और देश की वेरोजगारों को LIC का ग्रोध का फाइदा को पहुँचाने के लिए LIC में क्लास 3 और क्लास 4 कडर में नई रिक्रूट्मेंट नई वहाली की आवस्यक्ता है उस मुद्दा को लेकर के हमारे संबेलन में हम लोग चर्चा करेंगे और ये सुलिश्चित करेंगे कि LIC में रिक्रूट्मेंट हो तीसरा जो मुद्दा है आज बीमा करमचारियों का LIC करमचारियों का 1.8.2022 से नया बेतन पुररिख्यंट दे हो गया है हमने हमारे संगठन के तरफ से LIC मेनेज्मेंट को अपना मांग पत्र रख चुके हैं LIC मेनेज्मेंट के सामने ये संबेलन की मंच से हम लोग ये रिजोलूशन लेगे कि जल्द ही अभिलम बारतालाव सुरू करते हुए हमारे जो बेसिक इकनोमिक डिमांड है बेतन पुररिख्यंट का उसको भी LIC मेनेज्मेंट मान ले चोथा जो मुद्दा है आज हम लोग देख रहे हैं कि आज की केंद्र सरकार के लेगे राश्टेकृत उद्योग को बदनाम करते हुए नीजी करण का एक मोहिम चल रही है जबकि हकीकत यह है कि राश्टेकृत उद्योग हमारे देश के आर्थिक विगास की प्रक्रिया में भरपूर युगदान कर रहे हैं और पिछले एक साल के अंदर 74,000 करोड का डिविडेंट वारत सरकार को दिये हैं हमारे पॉब्लिक सेक्टर देश के एक साल के अंदर सरकार को लगभग 1,89,000 करोड का मुनाफ़ा दिये हैं लेकिन सरकार की तरफ से जूट फैलाए जारा है कि पॉब्लिक सेक्टर काम नहीं कर रहा है तो ये जो जूट फैलाए जारा है इस बिंदु पर भी हम लोगों के बीच जादरुकता पैदा करने की कोसिस करेंगे और तमाम पब्लिक सेक्टर को नीजीगरन से रोकते हुए LIC को पब्लिक सेक्टर में सुरखित रखने के लिए भी कोसिस करेंगे और सबसे जो बड़ी बात है आज जाती और धर्म के आधार पर समाज को बांटने की जो कोसिस हो रही है हम बीमा करमचरियों को ये कहना चाह रहे हैं देश की जनता को ये कहना चाह रहे हैं कि आजाद हिंदुस्थान का जो निर्माण हुआ है वो किसी एक जात या किसी एक धर्म के लोग नहीं किये हैं हम सब भारत बासी एक होकर के इस भारत को आज तक आगे ले करके आये हैं हमारी ये जो एकता इस एकता को कायम करते हुए तेश को विकास की रहा पर ले जाएंगे इसी दिसा में भी हमारे संबैलन में हम लोग कुछ फैसला लेंगे